हमारे YouTube channel Godlywood studio को सब्सक्राइब करें और साथ ही हर नए वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।
पर्वाधिराज पर्युषण की साधनाओं के बीच कितना सुंदर चिंतन हम सभी कर रहे हैं। आप सभी को भी Brahmakumaris के परिवार की तरफ से हम हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं। जैन दर्शन और उसमें भी चातुर्मास के दौरान साधु भगवंतों का सानिध्य, साधना का समय और उसमें आता है जब पर्युषण, तो एक प्रकार से ज्वार उठता है, जैसे समुद्र की लहरें उठती है, ऐसे ही साधना की लहरें जीवन में उठती है। जैन दर्शन की जब भी बात करेंगे तो Navkar mantra के बिना तो अधूरा है। कितना सुंदर मंत्र जैन धर्म ने हमें दिया। नमो अरिहंताणम, नमो सिद्धाणम, नमो आयरियाणम, नमो उवज्झायाणम, नमो लोए सव्वसाहूणम। कितने सुंदर भाव है कि पांच प्रकार से पांच महाविभूतियों का, अर्थात उन पदों को नमस्कार करने का ये सुंदर मंत्र है। इसे नमस्कार मंत्र भी कहा जाता है। इसमें कोई व्यक्ति को नमस्कार नहीं है, लेकिन उन पद पर जो भी पहुंच जाए उन सभी विभूतियों को नमस्कार है। अरिहंत को नमस्कार, अर्थात जिन्होंने अपने कर्मों रूपी शत्रुओं को मार चुके हैं, जिन्होंने अपने जीवन को निष्कषाय कर लिया है, कर्म बंधन से मुक्त कर लिया है, ऐसे अरिहंत को नमस्कार किया जाता है। साथ ही साथ जैन धर्म के सभी सिद्धों को नमस्कार किया जाता है। सिद्ध वो स्थिति है जिसमें कि सभी प्रकार की शक्तियों का प्रादुर्भाव आत्मा में हो जाता है और आत्मा ऐसी मुक्त अवस्था में आ जाती है कि जब उसे पीछे के कर्म खींचते नहीं है। सिद्ध स्थिति में विराजमान उन आत्माओं को भी नमस्कार किया गया है। वास्तव में हम सभी भी उसी पथ पर अग्रसर है जहां हमें अनेक बंधनों से परे, अनेक उद्भवों से परे एक पवित्र और निश्चल मन को बनाना है। आत्मा पंछी बनकर विचरण करे मुक्त गगन में, ऐसा बनना है। तो हम नमस्कार करें और अपने आप को भी लक्ष्य दें। नमो आयर्याणम, अर्थात हम उन आचार्यों को नमस्कार करते हैं जो हमें दीक्षा शिक्षा देते हैं, जो हमें धर्म के मार्ग पर प्रवीण बनाते हैं। क्योंकि जब हमें कोई मार्गदर्शन करता है तभी तो आत्मा की आंख खुलती है। तो जीवन में जिनसे भी हमें मार्गदर्शन मिला, धर्म लाभ मिला, उन्हें भी हमें नतमस्तक अर्थात उनका रिस्पेक्ट करना बहुत ही जरूरी है। नमो उवज्झायाणम, मागधी भाषा में उपाध्याय को उवज्झायाणम कहा। उपाध्याय जो धर्म उपदेश भी देते हैं, जो साधु बनकर के विचरण करते हैं, अनेकों को धर्म मार्ग पर लाते हैं। कितना पवित्र होता है उनका जीवन जो केवल लोक कल्याण के लिए जीते हैं, जिन्होंने अपने स्वार्थ के लिए जीना छोड़ दिया है, जिन्होंने विषयों का पान करना छोड़कर और धर्म का ही पान करना और धर्म का पान कराना, यही जीवन का ध्येय बनाया है। उसे भी हम जरूर मन से मानते हैं कि अगर ऐसे लोग संसार में न हो कि जो अपने स्वार्थ से ऊपर उठकर लोक कल्याण का कार्य करे, तब तो इस संसार को कौन मार्ग बताएगा। उन्हें भी नमस्कार। और इस लोक में विद्यमान समस्त साधुओं को, समस्त सज्जनों को नमस्कार करने का भी मंत्र हमें याद दिलाता है। जैन दर्शन में केवल जैन साधुओं की नमस्कार की बात नहीं है, लेकिन लोक में विराजमान सर्व साधुओं को जो ईश्वर के, जो धर्म के नाम पर जी रहे हैं, उन सभी पवित्र आत्माओं को नमस्कार किया जाता है। ऐसो पंच नमोकारो सौव पाव पणासणो मंगलाणम च संवेसी परमम हवई मंगलम। कितने सुंदर भाव है कि ऐसे संतों का हम नमस्कार तो करते ही है और इन्हीं में हम सब प्राणी मात्र का कल्याण समाया हुआ है। और कल्याण के मार्ग पर चलने का ये सुंदर मंत्र न केवल हम मुख से जपे, Navkar mantra की सफल साधना यही है कि शब्दों का मन में भाव उतरे, क्योंकि ये अड़सठ अक्षर नव पद का मंत्र है जो केवल बोलने में तो चार सेकंड लगता है और हम सभी रोज ही इसका उच्चारण कर लेते हैं, परंतु इनके भावों में रमण करना ये एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है। जब तक हम अपने से उच्च आत्माओं का रिस्पेक्ट करना नहीं सीखेंगे, साथ ही साथ समस्त कल्याण के भावों को अपने में नहीं उतारेंगे, तब तक भला मंत्र सार्थक कैसे होगा। मंत्र होता ही है मन को स्थिर करने के लिए, मन को गाइड करने के लिए। आज का मानव ये तो ढूंढ रहा है कि मंगल पर जीवन है कि नहीं, परंतु ढूंढना तो ये है कि जीवन में मंगल है कि नहीं। आज जीवन का मंगल यानी कि शुभ मार्ग, कल्याण का मार्ग, आराम, मन की शांति, ये कहीं ना कहीं खोती जा रही है। अठारह पापों का जो जीवन में सतत प्रवेश व्यक्ति करवा रहा है, ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि मन मंत्र में रहता नहीं है। शब्दों से यानी वाणी से मंत्र का जाप जरूर करते हैं, परंतु मन अगर मंत्र मुग्ध रहे, अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर रहे, आत्मरमण करे, तो कोई भी पाप जीवन में प्रवेश नहीं कर सकता। पाप अर्थात अंधकार। अंधकार जीवन में तभी होता है जब ज्ञान प्रकाश नहीं होता। आइए हम ज्ञान प्रकाश को सतत जागृत रखें, यानी कि मन से ऐसे मंत्र मुग्ध रहे कि जिससे मन को सतत उस प्रकाश के कारण कभी भी मार्ग भटकने का कभी भी चांस न रहे। आज मन को कितने सारे विषयों की आज सामने प्रस्तुति हो रही है, न जाने हम क्या-क्या दुनिया में कितने विषयों को जानने लगे हैं। कभी इंटरनेट के माध्यम से, कभी टीवी के माध्यम से, पढ़ाई के माध्यम से, लोगों के माध्यम से हमारा मन कितने कितने विषयों के बारे में चिंतन करता है।
जब हम मंत्र करते हैं, अर्थात सारे विषयों से स्विच ऑफ करके और अपना स्विच ऑन करते हैं कि अब हमें अपने आप में रमण करना है, और ये बातें जितनी दृढ़ता और मन से होती है, साथ ही साथ मन की निर्मलता हो। अगर मन विषय विकारों का आदि है और वो जाप तो कर रहा है, तो वो जाप भी अंदर स्थान नहीं ले पाता है, क्योंकि शब्दों में बल नहीं होता है, बल तो होता है उसके पीछे के भाव में। जैसे कोई भी मशीन कितनी भी अच्छी हो, परंतु संभव है कि उसे ऑपरेट करने वाला अगर इतना ट्रेंड ना हो तो वो मशीन भी काम नहीं कर पाती। ऐसे ही मंत्र तो बहुत ही उत्तम है, परंतु मंत्र के यूज करने वाला आत्मा यानी हम स्वयं जितना उसका सतत अभ्यास करेंगे कि मुझे स्वयं को उच्च बनाना है, मुझे अपवित्र भावों से मुक्त रहना है, संसार में रहते हुए काम, क्रोध, लोभ, मान, माया, ईर्ष्या, आलस्य, इन सब का जो नुकसान है उसकी मुझे पूरी पूरी जागृति अब आ चुकी है और मैं सतत जागृत आत्मा इन सब बातों से मुक्त, अंधकार को पीछे छोड़ते हुए उस परम प्रकाश की ओर आगे बढ़ूं। जीवन में गृहस्थी में रहते अनेका अनेक मैल जो चारों तरफ से लगते रहते हैं, आइए अपने मन में धर्म को रमाएं, धर्म को स्थान दे दे। आज धर्म मंदिरों में है, व्याख्यानों में है, परंतु चेक करना है मेरे मन में कितना है। मेरा मन ही मंदिर बन जाए, मेरा मन ही स्थानक बन जाए, मेरा मन ही वो स्थान बन जाए जहाँ से गुणों की खुशबू आए, धर्म की सुगंध फैले और प्रभु स्वयं जहाँ विराजमान होने का सोचे। ऐसा ही परम कर्तव्य जो हमें सिखाएं वही है नवकार व नमस्कार मंत्र। तो आइए इतने सुंदर चमत्कारिक मंत्र को सच्चे भाव के साथ करें और अपने साथ-साथ समस्त जीव जगत का कल्याण करें। Omshanti. जय जिन।
सब्सक्राइब करें और साथ ही हर नए वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।